हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कैसे आप miui 12.5 से miui 12 या फिर miui 11 में जा सकते हो, या फिर आप कह लो कैसे आप Android 11 से Android 10 में जा सकते हो बिना बूट लोडर को अनलॉक किए, बिना TWRP रिकवरी के, बिना रूट के। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे डिवाइस के अंदर Android 11 है और मैं miui 12.5 पर रन कर रहा हूँ। तो आज मैं आपको miui 12 पे जाके दिखाऊंगा और वो होगा Android 10 वाला वर्जन। इसके लिए आपको Bootloader Unlock नहीं करना, TWRP रिकवरी इंस्टॉल नहीं करनी, कुछ भी नहीं करना, बस करना क्या इस वीडियो को पूरा वॉच करना है। वीडियो पसंद आएगी वीडियो को लाइक कर देना और काफ़ी रिक्वेस्ट आ रही थी इस वीडियो की, तो इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और आपकी रिक्वेस्ट पे मैंने वीडियो बनाई है। अब देखो मैं आपको बता दूं, ये जो ट्रिक है भाई मैंने पहले भी बताई थी, वो था उस चीज़ के लिए जिसको भी भाई बीटा जो अपडेट यहाँ पर करते थे हम, उसमें प्रॉब्लम आ रही थी, बीटा टेस्टर एरर आ रहा था उसके लिए। बट काफ़ी सारे लोगों ने बोला था कि क्या हम इस ट्रिक से भाई कोई अदर कंट्री की रोम इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि चाइना बीटा चाइना बीटा हो गया या फिर चाइना स्टेबल वाली रोम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो भाई देखो मैं आपको बता दूं, मैंने रोम ट्राई करी है, ना ही मेरे इंडोनेशिया का रोम इंस्टॉल हुआ, ना ही ग्लोबल हुआ, ना ही कोई चाइना की रोम इंस्टॉल हुई। बस ये यहाँ पर एक दो चीज़ के लिए वर्क कर रही है ट्रिक। एक तो भाई आपका बीटा टेस्टर वाला जो एरर आया था उसके लिए, दूसरा डाउनग्रेड करने के लिए। तो हम डाउनग्रेड करने वाले हैं। तो अब देखो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ भाई, देखो जो जो चीज़ मेरी वर्क करती है मैं वही बताता हूँ, बाकी अब मैं फालतू की चीज़ें नहीं बताता, ठीक है। तो अभी आप देखो मेरे डिवाइस में Android 11 है यहाँ पर, ठीक है। तो अब हम करने वाले क्या है, सबसे पहले अगर आप Android 11 करने वाले, Android 11 से Android 10 करने वाले हो, तो सबसे पहले आप देखो आपके डिवाइस में जो भी फाइल यहाँ पर होगा या फिर जो भी आपका अपडेट इंस्टॉल होगा। मेरे device Redmi Note 9 Pro है, आपका सारे ही डिवाइस में ये वर्क करने वाला है, Redmi का हो या Poco का हो, आपका कोई दिक्कत नहीं है। बस ये देख लेना आपका कौन सा वर्जन चल रहा है। तो मेरा जो वर्जन चल रहा है अभी देख सकते हो 12.5.2.0 यहाँ पर रन कर रहा है, जो कि Android 11 बेस्ड है। इसका लेटेस्ट अपडेट यही है। तो आपको इसकी एक फाइल डाउनलोड करनी पड़ेगी जो कि आपके पास होनी चाहिए। तो बस यही है कि थोड़ा सा आपका इंटरनेट लगेगा और कुछ भी नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर तीन फाइल्स हो, जिसमें से आप देख सकते हो सबसे नीचे वाली 12.5.2.0 ये वाली वो फाइल है जो कि भाई अभी हमारा करंट वर्जन है। और मेरे को जाना किस पे, मेरे को जाना इस वाले पे, तो इसको हम डिलीट कर देते हैं, इस, इसका कोई हमारा काम नहीं है। मेरे को जाना इस पे miui 12.0.2.0 देख सकते हो यहाँ पर। और लास्ट में आप देख सकते हो इसके क्या लिखा हुआ 10.0 यानी कि Android 10 का, और 11.0 ये 11 की है। आपको मैंने बताया था आपको सिंपल फाइल डाउनलोड करने के लिए कुछ नहीं करना, क्रोम पे जाके अपने डिवाइस का नाम लिख देना और रोम लिख देना और आपका यहाँ पर जो क्या कहते हैं फाइल आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो मैं लिख देता हूँ यहाँ पर Redmi, ठीक है, हम जैसे कि Redmi Note 10 है और इसके आगे Redmi Note 10 Pro लिख देते हैं, उसके आगे हम रोम लिख देंगे। रोम लिखने के बाद देख सकते हो यहाँ पर काफ़ी सारी वेबसाइट्स आ जाती हैं, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो इनकी रोम जो भी आपको चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर लिखा होता है कौन सा वर्जन है वो भी आप कर सकते हो। तो देखो यहाँ पर ये है भाई Android 11 और मैं Android 10 पर जा रहा हूँ। आप ये जो Android 10 वाली फाइल है ये miui 11 की भी डाउनलोड कर सकते हो। मैंने miui 11 वाली ट्राई नहीं किया, मैंने Android 12 वाली ट्राई कर रहा हूँ और मैंने कम से कम बीस पच्चीस फाइल डाउनलोड करी थी, दो तीन डिवाइस में ट्राई किया तब जाके ये चीज़ मेरे को वर्किंग देखने को मिली। अब सिंपल करना कुछ नहीं, ये दो फाइल डाउनलोड करनी है, एक तो वो जो आपके डिवाइस में करंट वर्जन है, एक वो जिसमें आप जाना चाहते हो Android 10 हो या फिर Android 11 बेस्ड ही क्यों ना हो, डाउनग्रेड करना चाहते हो। इससे आप डाउनग्रेड भी कर सकते हो वर्जन, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में करता कोई से भी वर्जन पे जा सकते हो और एंड्रॉइड वर्जन चेंज कर सकते हो। अब सिंपल यहाँ पर अबाउट फोन में आना, अबाउट फोन में जाने के बाद यहाँ पर तीन चार बार यहाँ पर टैप करना, तीन चार बार टैप करोगे तो आपका एडिशनल फीचर ऑन हो जाएगा। फिर इसके बाद यहाँ पर चूज पर अपडेट में जाना है और जो जो भी अपडेट आपके डिवाइस में अभी है वो उसको सेलेक्ट करना और ओके कर देना। मेरे में 12.5.2.0 अपडेट अभी इंस्टॉल है तो मैं उसको ही सेलेक्ट करूंगा। देखिए तो मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर इन्फॉर्मेशन लेगा और आपका इंटरनेट कनेक्ट रहना चाहिए, जैसे कि मेरा है तो मेरा कनेक्ट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्फॉर्मेशन ले रहा है। तो ये बताएगा कि आपकी फाइल सही है, खराब है, गलत है। और हाँ, जो भी आप फाइल डाउनलोड करोगे उसको एक ही बार में पूरा डाउनलोड करना, रोक रोक के करोगे तो फाइल करप्ट हो जाती है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये यहाँ पर आ चुका है, इसका मतलब कि हमारी फाइल हो जाएगी सक्सेसफुल। अब यहाँ से हम जाते हैं और जो हमारा फाइल मैनेजर था इसमें, और ये जो फाइल है ना दोनों के दोनों, आप इनको भाई एक बार बैकअप भी बना लेना, डबल कॉपी कर लेना, क्योंकि कभी कभार क्या होती है करप्ट हो जाती है तो आपको फिर से डाउनलोड करनी पड़ेगी। डाउनलोड करने के बाद कॉपी कर लेना, जैसे कि मैंने देख सकते हो यहाँ पर डाउनलोड में कॉपी करी थी, अब वो डिलीट हो चुकी है, तो भाई प्लीज़ कर लेना। अब देखो सिंपल अब आपको करना कुछ नहीं है, जो आपकी करंट वर्जन है 12.5.0 इस पर जाना, इसको रीनेम कर देना। रीनेम करने के बाद वही सेम ट्रिक है, आपको कुछ नहीं करना, बस रीनेम करना है। देख सकते हो यहाँ पर हम जाते हैं ऑल पे, तो यहाँ पर ये आएगा कुछ सेलेक्ट ऑल, सेलेक्ट ऑल के बाद कॉपी, और इसको भाई यहाँ पर जाके इसको काट देना और रीनेम करके ओके कर देना, ठीक है। हमने क्या किया, उसका जो नाम है वो चेंज कर दिया गया और उसके फाइल का जो नाम था उसको कॉपी कर लिया। अब जो जिस फाइल को आप इंस्टॉल करना चाहते हो उसको रीनेम करो और यहाँ पर जाओ, इसको सबको हटा दो, इसको रीनेम करना है बस, और कुछ नहीं करना। ये देख सकते हो यहाँ पर ओके कर दिया। ओके करने के बाद ये हो गया कुछ यहाँ पर। तो हमने क्या किया है, जो हमारी जो ओल्ड ओल्ड वाली फाइल है उसको न्यू वाली फाइल में कन्वर्ट कर दिया और कुछ नहीं। अब देख सकते हैं यहाँ पर ये आ रहा है, सिंपल इसको रिबूट कर देते हैं, डिक्रिप्टिंग होगा और ये आपका हंड्रेड टेन परसेंट हो जाएगा। क्योंकि ये जो चीज़ें मैंने दो बार ट्राई की है, जब मैंने को लगा कि हाँ ये ट्रिक 100% वर्किंग है तभी मैं जाके वीडियो बना रहा हूँ। मैंने रोम चेंज वाली ट्रिक भी ट्राई करी थी कि रोम चेंज होती नहीं होती, भाई मेरा इंडोनेशिया एक बार भी नहीं हुआ, ग्लोबल रोम वो भी नहीं हुआ, चाइना रोम तो हो ही नहीं सकता भाई, ठीक है। तो बस बात सारी है कि इससे आप अपडेट वगैरह इधर उधर कर सकते हो, अपनी इंडिया रोम से इंडिया रोम के अंदर, ग्लोबल रोम से ग्लोबल रोम के अंदर। बाकी पता नहीं भाई लोगों को कैसे हो रहा है, भाई मैंने काफ़ी ट्राई किया बूट लोडर लॉक करके अनलॉक करके, नहीं हो रहा था इस ट्रिक से। बस ये हो रहा था कि आप पुराने वर्जन में जा सकते हो, नए वर्जन में अपडेट कर सकते हो, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होगी। देख सकते हैं यहाँ पर रेडमी लिखा हुआ आ रहा है, तो देख सकते हैं यहाँ पर रेडमी लिखा हुआ आ रहा है। आपको थोड़ा सा वेट करना है, ये टाइमिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, यानी कि आपका जो अपडेटिंग है वो स्टार्ट हो चुका है। देख सकते हैं यहाँ पर अपडेटिंग है, आपको यहाँ पर पाँच दस मिनट लग सकते हैं, तो आपको वेट करना। देख सकते हैं यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, तो वेट करना है, वेट कर लेते हैं। उसके बाद क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ।
और ये आपका 99 99 कैसे करके डॉट हो जाएगा, ये कुछ इस तरह से यहाँ पर अटक जाएगा। तो बिल्कुल भी घबराने की बात नहीं, आपको इसको छोड़ देना है। इसके बाद miui वाली रिकवरी ओपन होगी, उसके बाद क्या करना है वो बताऊंगा। बाकी यही बता रहा था भाई, अगर यहाँ पर अटक जाता है तो घबराना मत कि फ़ोन में क्या हो गया क्या नहीं हो गया, बस आपको वेट करना जब तक आपका miui version वाला या TWRP recovery या फिर कुछ और आगे ना बढ़ जाए। कुछ भी नहीं करना, बस इसको होने देता होने देना है। तो जैसे मैंने कहा था कि miui वाली रिकवरी ओपन हो जाएगी, देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ मेन मेन्यू और यहाँ पर रिकवरी 5.0। तो ये कुछ इस तरह से आपका रिकवरी ओपन हो जाएगा जब आप Android 11 से Android 10 में जाओगे, या फिर कभी भी ये आ सकता है। तो ये आता है तो सिंपल ये जो भाई सेकंड वाला ऑप्शन वॉल्यूम डाउन करके वाइप में और पावर बटन को दबा देना है, फिर नीचे वाइप ऑल डेटा, फिर कंफर्म में जाके ये कर देना है। वॉल्यूम अप एंड डाउन से आप ऊपर नीचे कर सकते हो, पावर बटन से सेलेक्ट कर सकते हो। तो वाइप ऑल डेटा आपको करना पड़ेगा तभी ये जाके आपका होगा। सिंपल मेन मेन्यू में जाके रिबूट पर टैप कर देना, सिस्टम रिबूट, और अब आपका काम हो चुका है। अब आपको थोड़ा सा वेट और करना है 2-3 मिनट का, जिससे कि आपका फ़ोन रिबूट हो जाएगा और उसके बाद आप Android 11 से Android 10 में स्विच कर जाओगे। थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं और मैं आपको पूरा दिखाता हूँ कि हम स्विच किए हैं या नहीं। तो यहाँ पर गाइस देख सकते हो miui 12 लिखा हुआ आ चुका है। तो सेटअप मांग रहा है भाई, इसको हम जल्दी से सेटअप कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा डिवाइस Android 10 पे पहुँचा है या फिर नहीं। तो इसको हम जल्दी से सेटअप कर लेते हैं कंप्लीट। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा डिवाइस जो चालू हो चुका है, देख सकते हो यहाँ पर डिवाइस हमारा चालू हो चुका है। और सेटिंग में जाके मैं आपको दिखा देता हूँ कि जिस वर्जन पे मैंने स्विच किया था miui 12.0.2.0, देख सकते हो miui 12.0.2.0 यहाँ पर आ चुका और Android 10 पे हमारा डिवाइस जा चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हो मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं हुई है और मैं Android 11 से Android 10 पे जा चुका हूँ ईजिली। तो आप भी इस मेथड से आप किसी भी miui version पे जा सकते हो और Android वर्जन भी चेंज कर सकते हो। ये ट्रिक काफ़ी काफ़ी अमेजिंग है और यहाँ पर आपको अपडेट भी शो करेगा। अगर आपके डिवाइस में कोई अपडेट आ रखा होगा तो अभी यहाँ पर कुछ तो शो कर नहीं रहा है, वैसे हो सकता है थोड़ी देर बाद मैं रिबूट वगैरह करूंगा तो अपडेट वगैरह भी शो करने लग जाएगा। लेटेस्ट अपडेट आएगा तो आपको यहाँ पर शो करेगा। अभी हो सकता है मेरा इंटरनेट ना चल रहा हो इस वजह से अपडेट अभी कोई शो नहीं कर रहा है, बट आपको यहाँ पर अपडेट वगैरह भी शो करेंगे। अगर आपको अपडेट करना है तो अपडेट भी कर सकते हो, वरना आप देख सकते हो मैंने Android 11 से Android 10 कर लिया बिना कोई PC के, बिना कोई रूट के, बिना कोई TWRP recovery के। तो ये था यार आज की इस वीडियो में। आपको वीडियो पसंद है कि वीडियो को लाइक कर देना। और काफ़ी सारे लोग भाई इस चीज़ को भाई रोम चेंज करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो भाई आपका डेटा वेस्ट होगा, क्योंकि मैंने ट्राई किया मेरे से नहीं हुआ, इस वजह से मैंने कोई वीडियो बनाई नहीं। इन फ्यूचर कुछ पता चलता क्यों नहीं हो रहा तो उसके ऊपर भी मैं वीडियो ला दूंगा। बाकी ये तरह आज की वीडियो में, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।